कल बाद नमाज जुमा दस तारीक को ठीक दो बजे मुस्लिम चौक पर एक प्रोटश रखा गया है जो की रजा एकेडमी की जानिच से रखा गया है जो बीजेपी की स्पोक परसन नुपूर शर्मा और बीजेपी के लीडर नविन जिंदाल और बीजेपी के लीडर तलिंगा जाना के राजा सिंग इन तीनों के खिलाफ प्रोटश रखा गया है मैं तमाम गुलवर्गा के नوجवानों से घुजारिश करता हूं कि बाद नमाज जुमा पूरे तादाद में लोग मुस्लिम चौक पर आकर इस प्रोटश को कामियाब करें और अपने गुस्ते और अपने बीजेपी के सर पर जू नहीं रहती जब हिंदुस्तान के बाहर के मुल्क जब इसके खिलाफ नाराजगी जाहिर करते हैं तो उनको सस्पेंट करने का काम किया जाता है उन्हें सस्पेंट के साथ साथ उनके ओपर क्रिमिनल केस दाल करोने जब तक जेल नहीं बेजा गारिया इस तरीके के फिर्कप्रस्ति लोगों को सबक नहीं सिखाय जाएगा हिंदुस्तान तरक्की करने वाला नए हिंदुस्तान में यह लोग दंग्य करने की नियद से डिवाइडव रूल करकर पॉलेसि करतें पार नहीं आने की नियस से गिस तरीके क्रिक débद में नज किये जाते हैं और वली अल्ला के ओपर खाजा गरीब नवास के ओपर भी इस तरीकी के अलफास कहते हैं राजा सिंग नजर आता है तो इन तमाम लोगों के खिलाफ एक बहुत बड़ा इतिजाज बहुत बड़ा प्रोटेस्ट मुस्लिम चौक पर रखा गया है मैं फिर एक बार तमाम लोगों से खुजारिश करता हूँ कि आप आदे घंडे के लिए अपने कारोबार को बन करकर इस प्रोटेस्ट में ज़्यादा ज़्यादा तादत में आकर आपकी जो मुहबत है आप मुहबत दिखाई है मनसब्ब निबियन फखतुलू मनसब्ब निबियन फखतुलू कल बाद नमाद जुमा दो बजे मुस्लिम चौक पर रदा एकडेमी की जानिब से एक प्रोटेस्ट रखा गया है जो के राजा सिंग के खिलाब राजा सिंग ने जो सरकार खाजा गरीब नमाज रहमत लल्ह आले की शान में जो घुस्ताखी की है और नुपुर शर्मा जो खुजु सलल्लाई लेसल्म की शान में घुस्ताखी की है उन दोनों के खिलाफ एक मुस्लिम चौक पर प्रोटेश रखा गया है मैं सभी आशिखानी मुस्तफा से यह दरखास करता हूँ कि आप सभी लोग मुस्लिम चौक पर जमा हो और अपने घुसे का इसहार करें